नमस्कार प्यारे दोस्तों, आज इस क्लास के अंदर हम मजेदार जीके के टॉप क्वेश्चंस का जूस बनाने वाले हैं और इस जूस के अंदर हम जो मिनरल्स डालेंगे उसमें सबसे पहला मिनरल्स हिस्ट्री होने वाला है, फिर जियोग्राफी डालने वाले हैं, फिर पॉलिटिकल डालने वाले हैं और यहाँ पे साइंस प्लस में करंट अफेयर भी डाल देंगे। अगर आपका एग्जाम बिल्कुल नजदीक आ चुका है, आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं बचा है और आपका दिमाग खराब हो चुका है कि अब क्या पढ़े क्या ना पढ़े, तो एग्जाम से पहले इस जूस को जरूर पी लेना जिससे कि आप जीके के क्वेश्चन गलत ना करें। देखिए सबसे पहला जो क्वेश्चन है, भारत में हिंदू समाचार पत्र कहाँ से प्रकाशित होता है? इस क्वेश्चन को आप बिल्कुल भी हल्के में ना लें दोस्तों, दो हज़ार बाईस के सी एच एस एल एग्जाम में छप चुका है, ठीक है। तो भारत में हिंदू समाचार पत्र कहां से प्रकाशित होता है? चेन्नई से प्रकाशित होता है। बात यहां खत्म नहीं होती है, चेन्नई के मद्रास जो है वहां से ये प्रकाशित होता है। अठारह सौ अठहत्तर में इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है, अठारह सौ अठहत्तर में शुरुआत हुई थी। लेकिन सबसे बड़ी मजेदार बात यह है, जो हिंदू समाचार पत्र है वो अंग्रेजी भाषा के अंदर प्रकाशित होता है। इसके अलावा जो अठारह सौ नवासी है उसमें इसको एक साप्ताहिक रूप से दैनिक बना दिया गया था, यानी द हिंद, द हिंद, ठीक है, द हिंद दैनिक साप्ताहिक रूप से इसको समाचार पत्र बना दिया गया था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक्चुअली दोस्तों हमारे साथ कुछ ऐसा हो रहा है कि हम जितना भी पढ़ रहे हैं उसकी वो हम भूलते जा रहे हैं। इसका जो रीजन है वो एग्जाम प्रेशर है, क्योंकि हमारे जो माइंड है उसके ऊपर एग्जाम का इतना ज़्यादा प्रेशर है, हम जितना भी पढ़ते हैं उतना भूल जाते हैं। तो यहाँ पे जीके का ये जो जूस है इसको पी लेना है, फिर आप नहीं भूलोगे, जीके आप आसानी से सोल्व कर दोगे। भारत में भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष में हुआ था? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। जो भारत है उसमें भाषा के आधार पर राज्यों का जो पुनर्गठन है वो किस वर्ष में हुआ था? तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन में। उन्नीस सौ छप्पन के अंदर भारत में भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है और इस क्लास से आपको ये फायदा मिलेगा, आपको खुद की तैयारी का भी पता लग जाएगा कि आप कितने क्वेश्चन सही कर सकते हो और कितने नहीं। भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम किस उपन्यास का अंश है? लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जो वंदे मातरम है किसने लिखा। वंदे मातरम बंकिम चंद्र जी ने लिखा था, आप ध्यान रखना है, बंकिम चंद्र जी, उन्होंने ये वंदे मातरम लिखा था। इसके अलावा बात करें तो आनंद मठ, आनंद मठ जो उपन्यास है उसके अंदर अठारह सौ बयासी में ये आया था, जो एक हिस्सा था, ये मान सकते हो आप, अठारह सौ बयासी में राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम आनंद मठ का हिस्सा था, बंकिम चंद्र जी ने ये लिखा था। अब आगे अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। और ये क्लास और ये क्लास आप सभी के लिए अच्छी साबित होने वाली है, चाहे आप एसएसबी का एग्जाम देने वाले हो या सीआरपीएफ का देने वाले हो या Bihar police, SSC GD, CHSL, MTS, किसी भी प्रकार का कोई एग्जाम दे रहे हो, सभी के लिए ये क्लास बेस्ट है, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। चंगेज खान का मूल नाम क्या था? ठीक है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन है और दो हज़ार बाईस का एग्जाम हुआ था एमटीएस का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। लेकिन क्वेश्चन बिल्कुल ईजी है, सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए कि चंगेज खान का मूल नाम क्या था, ठीक है। तो इसके आंसर की हम बात करें तो यहाँ पे आपको ऑप्शन सी दिखाई दे रहा होगा, तेमुचीन। तेमुचीन चंगेज खान का मूल नाम था। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ रहा है और ये क्वेश्चन सबसे मोस्ट एंड इंपोर्टेंट है। भारत और पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? भारत और पाकिस्तान जो है उसके बीच में विभाजन हुआ था, उसके लिए एक योजना बनाई गई थी, तो वो योजना कौन सी थी ये आपसे पूछा गया है। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा माउंट, माउंटेबन योजना। कौन सी योजना है? माउंटेबन योजना। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु कहाँ पे हुई थी, ठीक है। और इस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको काफी जानकारी बताई जाएंगी, क्योंकि यहाँ से यानी इस टॉपिक से काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मोहम्मद बिन जो तुगलक है उसकी जो मृत्यु है वो थट्टा में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? थट्टा में हुई थी। और इस क्वेश्चन से रिलेटेड अगर हम बात करें तो जो मोहम्मद बिन तुगलक है उसका जन्म और तारीख समय की बात करें तो 1290 के अंदर मुल्तान पाकिस्तान में हुआ था। कहाँ पे? 1290 मुल्तान पाकिस्तान के अंदर हुआ था। जो मृत्यु है वो 22 मार्च तेरह सौ इक्यावन थट्टा पाकिस्तान के अंदर हुई थी। यानी जन्म भी पाकिस्तान के अंदर हुआ और मृत्यु भी पाकिस्तान के अंदर हुई। माता और पिता का बात करें तो गयासुद्दीन तुगलक नाम था। दफनाने की जो जगह है, क्योंकि आपको पता है मुस्लिम धर्म के अंदर दफनाने का काम होता है, तो दफनाने की जो जगह है वो तुगलक का बाद फोर्ट नई दिल्ली, यानी पाकिस्तान में जन्म हुआ, पाकिस्तान में मृत्यु हुई, ठीक है, लेकिन जो दफनाया गया था वो नई दिल्ली भारत के अंदर गया था। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर बात करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको और जानकारी देते हैं। मोहम्मद बिन जो तुगलक है वो दिल्ली सल्तनत काल के तुगलक वंश के शासक थे। इसके बाद में उनके मृत्यु के बाद में जो उनका पुत्र है जूना खां मोहम्मद, उनको दिल्ली की गद्दी पर बैठा दिया गया और जो उनका मूल नाम है वो रखा गया उलगू खां। अब तुगलक खान जो है उनके पुता पितर का, वो जो उनका पुत्र था उनका नाम क्या था? जूना खां था। उनकी मृत्यु के बाद में उनको गद्दी पे बिठाया गया, लेकिन उनका जो दूसरा नाम है वो था उलगू खां। और राजा जो मुंदरी है, राजा मुंदरी के एक अभिलेख में मोहम्मद तुगलक को दुनिया का खान कहा गया है, ठीक है। दुनिया का खान किसको कहा गया है? मोहम्मद तुगलक को। किसमें कहा गया है? राजा मुंदरी के एक अभिलेख के अंदर कहा गया है। तो इस क्वेश्चन से रिलेटेड जितनी भी जानकारी थी, जितने भी top questions बन रहे थे वो सभी मैंने करवा दिए। अब यहां से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो गलत नहीं होना चाहिए किसी भी हालात में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश के राजकीय पक्षी क्या हैं? जो मध्य प्रदेश है उसके राज्य राजकीय पक्षी पूछा है, तो ये क्वेश्चन तो आप सभी को आना चाहिए। और मध्य प्रदेश से आप बिलोंग करते हो तो फिर आपका गलती नहीं होना चाहिए, किसी भी हालात में आपका गलत नहीं होना चाहिए। मध्य प्रदेश का जो राज्य पक्षी है वो है दूधराज। कौन सा होता है? दूधराज होता है। बिल्कुल ईजी क्वेश्चन था। अब अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का जन्म कहाँ पे हुआ था? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का जो जन्म है वो कहाँ पे हुआ था। तो सरदार वल्लभ भाई जो पटेल हैं उनका जन्म की अगर हम बात करते हैं तो उनका जन्म यहाँ पे इकतीस अक्टूबर, ठीक है, इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पिचहत्तर के अंदर हुआ था। ध्यान रखना, इकतीस अक्टूबर अठारह सौ पिचहत्तर के अंदर सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का जन्म हुआ था। ये जन्म तारीख मैं आपको बता रहा हूँ और कहाँ पे हुआ था? गुजरात के अंदर हुआ था। गुजरात के अंदर आपको तारीख याद रखनी है 31 अक्टूबर 1875। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं होती है, मृत्यु की बात कर लेते हैं। जो इनकी मृत्यु है वो 15 दिसंबर, ठीक है, 15 दिसंबर 1950 को हो गई थी। जन्म गुजरात में हुआ था, तारीख मैंने आपको बताई है, मृत्यु की तारीख भी आपको बता दी है 15 दिसंबर 1950। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर और एग्जाम की ओर देखते हुए ये सभी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थी और इस क्वेश्चन के बारे में मैं आपको अच्छे से समझाने वाला हूं, ध्यान से देख लेना। जो राष्ट्रीय महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष थी वो इस वीडियो में तो बताया गया है मोहिनी गिरी को। किनको? मोहिनी गिरी को। लेकिन अभी मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। जो पहला आयोग है वो भैया इकतीस जनवरी, कौन सी तारीख को? इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बानवे को गठन हुआ था। कौन सी तारीख को? 31 जनवरी उन्नीस सौ बानवे को। तो उस टाइम पे जो अध्यक्ष हैं वो मोहिनी गिरी नहीं थी, उस टाइम पे जो अध्यक्ष हैं वो थी आपकी जानकी। कौन थी? जानकी पट्टा नामक, ठीक है, पटू नामक। लेकिन जो दूसरा गठन हुआ फिर उन्नीस सौ पचानवे के अंदर, उन्नीस सौ पचानवे के अंदर जुलाई में, तारीख महीना भी बता देता हूँ, जुलाई उन्नीस सौ पचानवे के अंदर जब दूसरा गठन हुआ तो उस समय फिर आपका जो महिला अध्यक्ष है वो डॉक्टर श्रीमती मोहिनी जी को बनाया गया था। यानी दूसरे गठन के अंदर बनाया गया था। पहले गठन के अंदर बात करें तो जानकी जो पटू नामक है वो थी। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं।
भारत में जो मारुति कार है वो बनाई गई थी, वो किस देश के सहयोग से बनाई गई थी? ये क्वेश्चन आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट और इजी सा क्वेश्चन है, सभी को इसका आंसर पता होना चाहिए, ठीक है। और एग्जाम की दृष्टि से इसको आप इंपॉर्टेंट नहीं मान सकते। जापान जो देश है उसके सहयोग से भारत ने पहली मारुति कार यानी मारुति कार बनाई थी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जिस जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा जिसमें आपको समझाने का होगा उसके बारे में आपको फुल एक्सप्लेन करके बताया जाएगा। भारत के प्रथम परमाणु ऊर्जा का क्या नाम था? जो भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा था उसका नाम आपसे पूछा है, तो अप्सरा जो है ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। अप्सरा भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा था। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं भैया, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और मजा आ रहा है ना तो आपको इस क्लास को लाइक करना है। और जो स्टडी वीडियोज होते हैं जिनमें पढ़ाई का काम होता है वो बोरिंग होते हैं, आपको बोर होना पड़ेगा, आपको जागना पड़ेगा, नींदों को खोना पड़ेगा, तभी आप एग्जाम फाइट कर पाएंगे। चलिए, असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय कौन थे? असहयोग आंदोलन शुरू करने के समय भारत के वायसराय आपसे पूछा है तो जेम्स फोर्ड लॉर्ड, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा James Ford Lords, option D, Lord James Ford जो है वो भारत के वायसराय थे। कौन से समय पे? जब असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था। अब असहयोग आंदोलन की हम बात कर लेते हैं। असहयोग आंदोलन महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था। किनके द्वारा? महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था। तारीख भी मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ, पाँच सितंबर, ठीक है, पाँच सितंबर 1920, ये आपको ध्यान रखना है। पाँच सितंबर 1920 को महात्मा गांधी जी के द्वारा इसकी नींव रखी गई थी। कहाँ पे रखी गई थी? कोलकाता के अंदर रखी गई थी। कोलकाता के अंदर कांग्रेस पार्टी का एक अधिवेशन था जहां पे महात्मा गांधी ने 5 सितंबर 1920 को असहयोग आंदोलन की नींव रख दी थी, ठीक है। और उस समय जो वायसराय थे वो थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। चलिए, इसके अलावा यहाँ पे बात खत्म नहीं होती है, बात यहाँ पे आती है इस क्वेश्चन पर, और किस स्थान पर फूलों की घाटी स्थित है। देखिए, एक क्वेश्चन बढ़िया लेवल का आ रहा है तो एक इजी लेवल का आ रहा है। बढ़िया लेवल का इसलिए आ रहा है जिससे कि आपको बोर ना हो, और इजी लेवल का इसलिए आ रहा है कि आपको मजा आता रहे, ठीक है। किस स्थान पर फूलों की घाटी है, तो सभी को शायद इसका आंसर आता होगा। चमोली, आपने नाम सुना होगा, चमोली जो उत्तराखंड के अंदर है, वहां पर फूलों की घाटी है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? जो ऑल इंडिया रेडियो है उसकी स्थापना की अगर हम बात करें तो उन्नीस सौ छहत्तर यानी ऑप्शन बी के अंदर हो गई थी उन्नीस सौ छत्तीस। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान चर्चित पुस्तक इंडिया फॉर इंडियंस के लेखक कौन थे? ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन है उसके दौरान एक चर्चित पुस्तक हुई थी जो फोर्स इंडियंस के लेखक हैं, यानी फोर्स इंडियंस उस बुक का नाम है, तो उसका लेखक आपसे पूछा है और बुक के लेखकों से रिलेटेड एक क्वेश्चन तो आपसे पूछा ही पूछा जाएगा, तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा, चितरंजन दास। चित्र-, चितरंजन दास जो है वो Indian force, India force Indians book के लेखक हैं और ये किताब काफ़ी फेमस हुई थी। कौन से समय पे? भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। नेपोलियन की हार किस युद्ध में हुई थी? जो नेपोलियन है उनकी हार किस युद्ध में हुई थी? तो यहाँ पे अगर हम बात करें नेपोलियन की, तो जो आपका वाटरलू का युद्ध है, ठीक है, कौन सा युद्ध है? वाटरलू का युद्ध, उसके अंदर नेपोलियन की हार हो गई थी। अगला क्वेश्चन, भारत में वन महोत्सव का प्रारंभ किसने किया? भारत में वन महोत्सव का प्रारंभ के एम, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ऑप्शन सी के एम मुंशी के द्वारा किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने अपना पहला जन भाषण पब्लिक स्पीच कहाँ पे दिया? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। जो महात्मा गांधी जी है उन्होंने अपना जो पहला स्पीच है वो वाराणसी के अंदर दिया था। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। और ये जो पहला स्पीच है वो 6 फरवरी को दिया गया था। कौन सी तारीख को? 6 फरवरी को दिया गया था। और सन की बात करें तो 1916, 6 फरवरी 1916 वाराणसी मद्रास, ठीक है, नहीं वाराणसी बनारस, सॉरी बनारस है, बनारस के अंदर ये दिया गया था। और उस समय जो वायसराय थे वो थे लॉर्ड हार्डिंग। कौन थे? लॉर्ड हार्डिंग थे। और ये वायसराय जो हैं दोस्तों, हिंदू विश्वविद्यालय का जब उद्घाटन हुआ था, शिलान्यास हुआ था, तो उस समय पे मेन अतिथि यानी आप बात कर सकते हो मेन गेस्ट के रूप में आए थे जिन्होंने ये शिलान्यास किया था। और वहाँ पे महात्मा गांधी जी ने 6 फरवरी 1916 को ये पहला स्पीच दिया था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन मोस्ट है, भारत के किस राज्य को बादलों का घर कहा जाता है? तो मेघालय को कहा जाता है, ठीक है, मेघालय को बादलों का घर कहा जाता है। शाहजहाँ के काल में कौन यूरोपीय भारतीय, कौन यूरोपीय यात्री भारत में आया था? शाहजहाँ के काल में कौन यूरोपीय यात्री भारत के अंदर आया था, ये आपको बताना है। तो जो शाहजहाँ के काल में पीटर मुंडी, ठीक है, पीटर मुंडी है वो भारत के अंदर आया था। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बात कर लेते हैं, भारतीय वायुसेना में जो शामिल राफेल विमान है वो किस देश से खरीदा गया है? ठीक है, ये क्वेश्चन तो प्रत्येक कैंडिडेट को आना चाहिए। फ्रांस से आपका जो राफेल विमान है भारत के अंदर वो खरीदा गया है। अगला क्वेश्चन आता है, I N S Vikramaditya ship किस देश से खरीदकर भारतीय नौका सेना, नौका जो नौसेना है उसके अंदर शामिल किया गया है? विक्रमादित्य कोई शिप है, कोई शिप है जिसका नाम है I N S Vikramaditya, ठीक है, वो कौन से देश से खरीदी गई है ये आपको बताना है। चलिए बताइए, तो ये रूस से खरीदी गई है दोस्तों, ध्यान रखना, रूस से खरीदकर भारतीय नौसेना में शामिल की गई है। किस देश के निकट स्वेज नहर स्थित है? किस देश के निकट स्वेज नहर स्थित है? तो ये आपका हो जाएगा मिस्र देश, ठीक है, कौन सा देश? मिस्र देश। चलिए अगला क्वेश्चन, वियतनाम देश की जो मुद्रा है वो आपसे पूछी गई है, और वियतनाम में सबसे सस्ती मुद्रा है, वियतनाम में वियतनाम जो देश है उसकी मुद्रा पूछी है, ठीक है, तो वियतनाम देश की मुद्रा आपको बताना है, सभी को पता होना चाहिए यार, ये तो काफी इजी क्वेश्चन है, डोंग है, क्या है भाई? डोंग है, ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र कौन है? भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र कौन है? तो ये आपको बताना है। चलिए दोस्तों बताइए, तो दिल्ली के अंदर है भाई, भारत का प्रथम दूरदर्शन जो केंद्र है वो दिल्ली के अंदर है। युगांडा देश की राजधानी क्या है? युगांडा देश की राजधानी है कंपाला, क्या है? कंपाला है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारत का प्रथम प्रे-, प्रक्षेपास्त्र मिसाइल कौन सा है? भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र मिसाइल कौन सा है? तो ये आपको बताना है। तो ये अगर हम बात करें तो भारत का जो प्रथम प्रक्षेपास्त्र है वो पृथ्वी है, ठीक है, पृथ्वी है। चलिए, शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी थी रायगढ़। कौन सी थी? Option B Raigarh. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर है? ठीक है, जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर किस नदी के तट पर है? तो झेलम, झेलम नदी के तट पर है। चलिए अगला क्वेश्चन, जो सूरत है वो गुजरात की किस नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, सूरत है वो गुजरात की किस नदी के तट पर है? तो तापी नदी के तट पर है। किस नदी के तट पर है दोस्तों? तापी नदी के तट पर है। और परमाणु बम किस पर आधारित है? अब ये आपको बताना है कि जो आपका परमाणु बम है वो किस पे आधारित है? तो सी न्यूक्लियर, ठीक है, आपको ध्यान रखना है सी न्यूक्लियर जो आपका होता है उसके आधार पर ये है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, समाजशास्त्र के जनक किस देश के हैं? समाजशास्त्र के जनक किस देश के हैं? तो ये अमेरिका के हैं। कहाँ के हैं? अमेरिका के हैं। अगला क्वेश्चन, इंटरनेशनल न्यूज सर्विस कहाँ पर स्थित है? इंटरनेशनल न्यूज जो सर्विस है वो कहाँ पे है? तो वो भी आपके अमेरिका के ही अंदर है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। और अब आया है मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, इसको ध्यान से देखिए। भारतीय संविधान के किस आर्टिकल अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? तो इसका ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा 324। और 320 आर्टिकल यानी अनुच्छेद 320 की हम बात करें तो इसके अंदर है संघ, ठीक है, संघ और राज्य लोक, ठीक है, संघ और राज्य लोक सेवा आयोगों के आयोगों का जो कर्तव्य होता है वो 320 के अंदर है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, बंबई, मद्रास और कोलकाता में उच्च न्यायालयों की स्थापना कब की गई थी? बंबई, मद्रास और कोलकाता में उच्च न्यायालयों की जो स्थापना है वो कब की गई थी, ये आपको बताना है। और इसका जो आंसर है वो आपको कमेंट करना है, जिससे पता लगे कि आपकी तैयारी कितनी है। और आज की क्लास में केवल इतना ही करेंगे, ठीक है। ये जीके का जूस था जिसमें हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाले हैं, सभी को समझ में आए होंगे। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय।